हाँ जी प्यारे बच्चों, नमस्कार। ਅੱਜ ਆਪਾਂ 7ਵੀਂ ਕਲਾਸ ਦੀ ਹਿੰਦੀ ਪੁਸਤਕ ਦਾ ਪਾਠ 8ਵਾਂ ਵਿਜੈ ਦਿਵਸ ਦੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਉੱਤਰ ਕਰਾਂਗੇ। प्रश्न, इन प्रश्नों के उत्तर एक या दो वाक्यों में लिखें। प्रश्न नंबर एक, हार्दिक अपनी माँ के साथ पूना से चंडीगढ़ क्यों जा रहा था? उत्तर, हार्दिक पहले हार्दिक पहले अपने नाना जी के साथ पूना में रह रहा था। नाना जी की मृत्यु के बाद दादा दादी के ने उसे अपने पास बुला लिया, इसलिए वह चंडीगढ़ जा रहा था। ਜਿਹੜਾ ਹਾਰਦਿਕ ਹੈ ਉਹ ਆਪਦੇ ਨਾਨਕੇ ਰਹਿੰਦਾ ਅਤੇ ਉਹ ਆਪਦੇ ਨਾਨਾ ਜੀ ਦੀ ਮ੍ਰਿਤੂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਮਤਲਬ ਆਪਣੇ ਦਾਦਾ ਦਾਦੀ ਜੀ ਕੋਲ। प्रश्न नंबर दो, हार्दिक को चंडीगढ़ जाना अच्छा क्यों नहीं लग रहा था? उत्तर, हार्दिक को अपने पूना वाले दोस्त, स्कूल और मित्रों को छोड़कर जा छोड़ना पड़ रहा था, इसलिए उसे चंडीगढ़ जाना अच्छा नहीं लग रहा था। क्योंकि वो अपने दोस्तों को छोड़कर जा रहा था, इसलिए उसे वहाँ जाना अच्छा नहीं लग रहा था। प्रश्न नंबर तीन, ट्रेन से उतरते ही दादाजी को देखकर हार्दिक को हैरानी हैरान हो गया। क्यों हैरान हो गया? उत्तर, ट्रेन से उतरते ही दादाजी को विभिन्न मेडलों से सजी वर्दी में कई पुलिसकर्मियों के साथ देखा तो वो हैरान हो गया। वो अपने दादाजी को जब वर्दी में देखता है तो हैरान हो जाता है। प्रश्न चार, कक्षा में सभी विद्यार्थी हार्दिक से क्यों तंग रहते थे? उत्तर, हार्दिक के शरारतों और घमंडी स्वभाव के कारण सभी उससे तंग रहते थे। प्रश्न पाँच, विजय दिवस क्यों मनाया जाता है? उत्तर, कारगिल युद्ध में शहीदों को श्रद्धांजलि देने के लिए विजय दिवस मनाया जाता है। कारगिਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਯੁੱਧ ਸੀ ਉਹ 1999 ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਸੀ ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਜਿੱਤ ਹੋਈ ਸੀ ਤੇ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੜੇ ਸੀ ਸਿਪਾਹੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਦੇਣ ਲਈ ਇਹ ਦਿਵਸ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। प्रश्न छः, स्कूल का नाम हार्दिक के पिता के नाम पर क्यों रखा गया? उत्तर, क्योंकि हार्दिक के पिता ने कारगिल के युद्ध में शहीद होकर विजय प्राप्त की थी। पूरे शहर को उन पर गर्व था, इसलिए उनके नाम पर स्कूल का नाम रखा गया। प्रश्न सात, हार्दिक ग्लानि और पश्चाताप से क्यों भर गया?
उत्तर, हार्दिक अपने पिता के बलिदान और दादाजी की ईमानदारी के बीच समय को तोल रहा था। इन दोनों के बीच वह समय को कहीं भी खड़ा नहीं पा रहा था, इसलिए उसका हृदय ग्लानि और पश्चाताप से भर गया। क्योंकि जब हार्दिक तुलना करता है कि उसे दादाजी एक पुलिस के सिपाही हैं, अभी भी पुलिस पुलिस के मतलब नहीं, फौज के, ठीक है, और उसके पिताजी हैं वो भी शहीदी की है, उन्होंने देश के लिए जान दी है, तो वो खुद एक शरारती बच्चा है, तो वो इसलिए पश्चाताप से भर जाता है। प्रश्न नंबर चार, इन प्रश्नों के उत्तर चार या पाँच वाक्यों में लिखें। प्रश्न नंबर एक, हार्दिक के हृदय में एकाएक परिवर्तन कैसे हो गया, अपने शब्दों में लिखें। उत्तर, जब एक सम्मान समारोह में मंच संचालक ने कहा, अब भविष्य में हमें उनके पोते हार्दिक शुक्ला से उम्मीद है कि वह अपने पिताजी और दादाजी के पद चिन्हों पर चलेगा और इस शहर और देश का नाम रोशन करेगा, तो उनकी बातों को सुनकर हार्दिक समय को अपने पिता और दादाजी की तुलना में कहीं भी खड़ा नहीं कर पा रहा था और इस तरह हार्दिक के हृदय में एकाएक परिवर्तन हो गया। प्रश्न दो, विजय दिवस पाठ के नाम की सार्थकता पर प्रकाश डालें। उत्तर, विजय दिवस पाठ के नाम की सार्थकता से हम पूरी तरह से सहमत हैं। इसमें एक तरफ कैप्टन शुक्ला ने अपनी शहादत से जहां कारगिल युद्ध में विजय प्राप्त कर हमें विजय दिवस मनाने का अवसर दिया, वहीं उसी दिन हार्दिक ने अपनी बुराइयों पर जीत प्राप्त की, इसलिए विजय दिवस शीर्षक उचित एवं सार्थक है। वाक्यों में प्रयोग करें। घमंड, हमें घमंड नहीं करना चाहिए। रक्तदान, रक्तदान महादान है। उद्घाटन, दादाजी ने रक्तदान शिविर का उद्घाटन किया। महान, भगत सिंह महान स्वतंत्रता सेनानी थे। नामकरण, कल राम की बेटी का नामकरण था। अचरज, जादू का खेल देखकर मैं अचरज में पड़ गया। गर्व, मुझे देश अपने देश पर गर्व है। पश्चाताप, हार्दिक ने पश्चाताप के आंसू बहाए। सम्मानित, हार्दिक के दादाजी को सम्मानित किया गया। प्रश्न नंबर छः, इन मुहावरों के वाक्य बनाएं। छक्के छुड़ाना, छक्के छुड़ाना बुरी तरह हराना। भारतीय सैनिकों ने दुश्मन की सेना के छक्के छुड़ा दिए। जान देना, देश के लिए मरना। भगत सिंह ने देश की रक्षा के लिए अपनी जान दे दी। सिर ऊंचा करना, जश बढ़ाना। कक्षा में पहले स्थान पर आकर राम ने अपने माता पिता का सिर ऊंचा कर दिया।
नंबर चार, कान खड़े होना, सावधान होना। पुलिस की गाड़ी की आवाज़ सुनकर चोर के कान खड़े हो गए। पंचमा के नाम रोशन करना, यश बढ़ाना। कक्षा में प्रथम आकर राम ने अपने माता पिता का नाम रोशन कर दिया। सिर उठाना, विरोध में उठना। अत्याचार के खिलाफ कोई ना कोई सिर उठता ही है, उठाता ही है। दबदबा होना, रोब जमाना। हार्दिक का पूरी कक्षा पर दबदबा हो गया था। Thank you.